Satyamev Jayate Satyamev Jayate Satyamev Jayate Satyamev Jayate Satyamev Jayate Satyamev Jayate.
नमस्कार, रात के नौ बज चुके हैं। मैं हूं श्रेय शुक्ला, Satyamev Jayate में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम हमेशा भूल जाते हैं, भूल जाते हैं उन अच्छी बातों को, भूल जाते हैं अगर किसी ने कुछ हमारे साथ अच्छा किया होता है, भूल जाते हैं अगर किसी ने हमारी मदद की होती है, भूल जाते हैं किसी ने अगर हमको उस वक्त पर सहारा दिया होता है जब हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। पैसों रुपयों की नहीं, इमोशंस की, केयर की, हम सब भूल जाते हैं। याद क्या रखते हैं? याद सिर्फ रखते हैं अगर किसी से आप गुस्सा हुए, आपको लगा उसने आपकी खातिरदारी नहीं की, उसको लगा कि आपने किसी की मदद नहीं की, वो हम नहीं भूलते, उसको हम दिल में बसा लेते हैं। लेकिन सबसे अजीब सी बात है कि जिस बात को हमेशा याद रखना चाहिए वो बात हम भूलने की कोशिश करते हैं या फिर भूलने की आदत बना रखी है हमने। अगर हम भूलने की आदत ना बनाएं तो बहुत बेहतर होगा, लेकिन आदमी की फितरत ही ऐसी है। आदमी इतना मटेरियलिस्टिक हो चुका है कि वो इन बातों को याद नहीं रखना चाहता, क्योंकि उसको लगता है कि कहीं शर्मिंदगी का एहसास अपने अंदर से ना हो। और गुस्से की बातों को वो याद रखता है ताकि वो बता सके कि मैं बहुत स्वाभिमानी हूं। लेकिन जहां पर गुस्से की बात को याद रखना हो, यानी कि जहां पर नाराजगी को याद रखना हो, वहां पर हम कभी याद नहीं रखते हैं। ये हमारे साथ बहुत बड़ी दिक्कत है। आज समाज और सोसाइटी के साथ बहुत बड़ी दिक्कत है। कोई हमारे देश का अपमान करे तो हम याद नहीं रखते हैं, हम भूल जाते हैं, उस वक्त हम गुस्सा नहीं दिखाते हैं। कोई हमारे संस्कृति पर हमला करे वो भी हम याद नहीं रखते हैं, उस पर हम गुस्सा नहीं होते हैं, वहां पर हम हमारा स्वाभिमान जगता ही नहीं है। क्योंकि इबारतें कुछ इस तरह की गढ़ी जा रही हैं समाज में कि हम स्वार्थी हो चले हैं, और स्वार्थी के साथ-साथ उन सब चीज़ों को भुला देना चाहते हैं जिसमें आपको लगे कि किसी ने आपके लिए कुछ किया हो।
कुछ किया जाना इस समाज में बहुत बड़ी चीज़ है। हम रियल स्टोरीज में बहुत सारी आपकी खबरें दिखाते हैं जहाँ पर लोग छोटे-छोटे से जगह से अपनी तरह से लोगों की मदद कर रहे हैं। आप आज सोचिएगा कि आप कितने लोगों की मदद करते हैं, कितने लोगों का सहारा बनते हैं, कितने लोगों को आप पढ़ना सिखाना चाहते हैं, कितने लोगों को आप खाना देना चाहते हैं कि कम से कम एक किसी व्यक्ति को खाना खिला दें, कितने लोगों को आप इलाज करवाना चाहते हैं। अपने दिल पे हाथ रखिएगा और फिर सोचिएगा कि अगर ईश्वर ने आपको सक्षम बनाया है तो आपको इस तरह की मदद ज़रूर करनी चाहिए। और मदद वही आदमी करेगा जो उसके ऊपर की हुई मदद को याद रखता है, यानी कि वो एक सच्चा इंसान होता है, उसके अंदर सच की आग होती है, एक अलग जगह होती है, एक ज्योति होती है। और ये ज्योति जब बोलती है कि Satyamev Jayate, तो फिर आप बढ़ जाते हैं दूसरों की मदद करने के लिए।
Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate.
Fast food और घरों में रखे टेडी बियर बीमारी की जड़। प्रदेश में लगभग तीन करोड़ लोग एलर्जी और अस्थमा के शिकार। लखनऊ के किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज की एक रिसर्च में खुलासा हुआ है। अंगदान के खिलाफ कानपुर में फतवा, बड़ा सवाल, क्या दूसरों की जिंदगी बचाना गुनाह है?
Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate, Satyamev Jayate.
Fast food अब लोगों के लिए परेशानी का सबब बनते जा रहे हैं। प्रदेश में लगभग तीन करोड़ लोग एलर्जी और अस्थमा की चपेट में हैं। फास्ट फूड और घरों में रखे टेडी बियर्स या टेडी कहें, इसकी प्रमुख वजह बन रहे हैं। इसका खुलासा लखनऊ के केजीएमयू के पल्मोनरी मेडिसिन विभागाध्यक्ष ने किया। Indian College of Allergy Asthma and Applied Immunology की रिसर्च में बताया गया कि फास्ट फूड में बासी चीज़ों का इस्तेमाल होता है, वहीं खाने पीने के दूसरे सामानों को भी लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए जो केमिकल इस्तेमाल किया जाता है, ऐसी खाने पीने की सामग्री से शरीर में फ्री रेडिकल्स बनते हैं जो कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाते हैं। इसकी वजह से शरीर में सूजन आ जाती है और चकत्ते पड़ जाते हैं। फास्ट फूड से जहां एलर्जी के मामले बढ़े हैं, वहीं पर टेडी बियर से अस्थमा के मामले बढ़ रहे हैं। दरअसल घरों में कालीन, पर्दे और सोफे का चलन बढ़ता जा रहा है और बच्चों को टेडी देने का चलन बढ़ता जा रहा है और वो बच्चे अब शौकीन हो चले हैं, लेकिन इनकी साफ सफाई को लेकर ज़्यादा संजीदा नहीं रहते परिवार। एक बार घर में टेडी आ गया, फिर ये नहीं कि उसको धोएं या उसको अच्छी तरह से रखें। इसमें छोटे-छोटे फर होते हैं जो टूटकर सांस के ज़रिए आपके शरीर में चले जाते हैं। इससे क्या बच्चे और क्या बड़े सभी एलर्जी और अस्थमा के शिकार हो जाते हैं। ये एक बड़ी रिसर्च सामने आई है और ये गंभीर मामला है और ये अवेयरनेस की बात है कि हमें ये याद रखना चाहिए कि हम जो जो चीज़ों का अपने घर में इस्तेमाल कर रहे हैं वो हमारे लिए कितनी सेहतमंद है या हमें किस तरह का नुकसान पहुंचा सकती हैं, हमारे बच्चों को किस तरह का नुकसान पहुंचा सकती हैं। पहले गुड़िया घर में बनती थी, कपड़े की गुड़िया होती थी। पहले थोड़ा सा आगे बढ़े तो मार्केट में गुड़िया आने लगी, कपड़े की गुड़िया वो भी होती थी, लेकिन धीरे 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 इस गुड़िया ने टेडी का स्वरूप ले लिया। टेडी बियर एक तरह से हर घर में हर बच्चे का एक सबसे चहेता फ्रेंड बन गया। लेकिन आज की रिसर्च और आज की खबर आपको बताती है कि ये टेडी बियर जो है वो हमारा बच्चे का दोस्त नहीं है, वो उसको बीमारी दे सकता है। और बच्चे को लेकर हम सबको संजीदा रहना चाहिए और संजीदा इसलिए रहना चाहिए क्योंकि कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो उसके विकास में बाधक होती हैं और दूसरी बात, उसके अंदर जो टैलेंट छुपा है उस छोटे बच्चे के अंदर, उसको रोक देती हैं। अब मैं आपको सुनाता हूं कि जो डॉक्टर हैं उन्होंने क्या कहा।
फास्ट फूड वैसे भी बच्चों के लिए बहुत अच्छा नहीं होता है क्योंकि उसमें फाइबर्स कम होते हैं। फाइबर्स बच्चों के लिए ज़्यादा ज़रूरत होता है और अगर रेगुलर बच्चे यूज़ कर रहे हैं तो type two diabetes mellitus, early मोटापा, ज़रूरत ज़्यादा लेथार्जीनेस, मेंटल कंसंट्रेशन ब्रेक होना, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा रिलेटेड होती हैं।
टेडी बियर अगर साफ़ सुथरा है, ज़मीन में नहीं फेंका गया है, इन कोई गंदा नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। अदरवाइज़ गंदा होने से उसमें बच्चों को इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं। उसमें स्किन के इन्फेक्शंस भी हो सकते हैं और अगर टेडी बियर वो गंदा मुंह में भी डालता है तो डायरिया और कुछ जी I T के इन्फेक्शंस भी हो सकते हैं बच्चे को।
तो आपने सुना डॉक्टर्स का क्या कहना है कि जिस तरह की जंक फूड हम खा रहे हैं और ज़्यादातर जो सड़कों पर बिक रहे हैं, उन सड़कों पर उस क्वालिटी का ध्यान नहीं रखा जाता, उससे हमारी सेहत बहुत बिगड़ सकती है। और आजकल चलन बन गया है शाम को बाहर निकलकर इस तरह के फास्ट फूड खाने का, और उसके साथ ही बीमारियों को भी हम न्योता देते आ रहे हैं। ये दो चीज़ें आपकी खबर है, आपके लिए सबसे बड़ी खबर है, आपको जानकारी होनी चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए कि हम जो खा रहे हैं, अपने बच्चों को खिला रहे हैं या जो अपने बच्चों को खिलौने दे रहे हैं, वो खिलौने कितने ख़तरनाक हो सकते हैं। इसी पर हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे, फास्ट फूड से क्यों होती है एलर्जी, सेहत बिगाड़ने के साथ ही बीमारी भी बांट रहे हैं fast food. Pizza, burger, chowmein की वजह से एलर्जी हो रही है। फास्ट फूड में ज़्यादातर बासी चीज़ों का इस्तेमाल होता है और खाने को लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए केमिकल का इस्तेमाल होता है। फास्ट फूड खाने से शरीर में फ्री रेडिकल्स बनते हैं। ये फ्री रेडिकल्स कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाते हैं। इसकी वजह से शरीर में सूजन आ जाती है, जिसकी वजह से शरीर पर चकत्ते बन जाते हैं, यानी कि एलर्जी हो जाती है, स्किन की भी एलर्जी हो जाती है। और अस्थमा होने की वजह क्या है? घरों में कालीन पर्दों और सोफे का चलन बढ़ गया है। बच्चे टेडी बियर के शौकीन हो रहे हैं। घर में कुत्ते, तोते और कबूतर पाले जा रहे हैं। साफ सफाई को लेकर लोग संजीदा नहीं हैं। 20 से 30 दिन में होती है कालीन पर्दों की सफाई। सोफे और टेडी बियर की ठीक से सफाई नहीं की जाती। टेडी बियर में छोटे छोटे फर होते हैं जिस पर धूल जमती है। सांस के जरिए ये शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। सोफे और पर्दों में मौजूद धूल भी सांस के साथ अंदर जाती है और यही धूल आपको अस्थमा का रोगी बताती है। अब मैं कुछ फैक्ट्स बताऊंगा आपको कि इस तरह एलर्जी को आप नज़रअंदाज ना करें। एलर्जी को लंबे समय तक ना करें नज़रअंदाज। खान पान की वजह से होने वाली एलर्जी का ध्यान रखें। खुजली के बाद चकत्ते पड़ते हैं तो डॉक्टर की सलाह लें। छींक आना, गले में खराश होने को गंभीरता से लें। ऐसा होने पर फ़ौरन डॉक्टर से सलाह लें। इलाज में देरी होने से बीमारी गंभीर हो जाती है। फास्ट फूड से आंतों में सूजन आ जाती है। और अगर सजेशन की बात करें फास्ट फूड को लेकर तो एलर्जी और अस्थमा जैसे कैसे बचें? फास्ट फूड खाने से जितना भी हो उतना बचना चाहिए और अपने बच्चों को भी बचाना चाहिए। बहुत ज़रूरी हो तभी फास्ट फूड खाएं, क्योंकि हमारे यहाँ का क्लाइमेट, हमारे यहाँ की जो आबो हवा है वो उस फास्ट फूड के लिए नहीं है। हम लोगों ने पश्चिम की नकल कर ली है, हम लोगों ने पाश्चात्य जो कंट्रीज़ हैं उनकी नकल कर ली है। वहाँ का जो क्वालिटी है, एक तो फूड क्वालिटी बहुत बेहतर है, दूसरी बात वहाँ की जो आबो हवा है, एनवायरनमेंट है, वो बिल्कुल अलग है। तो दिक्कत होने पर आप फ़ौरन डॉक्टर को दिखाइए। घर में कालीन पर्दे इनको साफ करके रखिए। ये अब डॉक्टर्स क्या कहते हैं? यूपी में तीन करोड़ लोग एलर्जी अस्थमा की चपेट में हैं। पूरे देश में तीस लोग इसकी चपेट में हैं। बीमारी की चपेट में बच्चे के साथ बड़े भी हो जाते हैं।
तो आप ये समझिए कि ये जो छोटी छोटी सी सावधानियाँ हैं, ये बड़ी बड़ी मुसीबतों को ना कहती हैं, नो कहती हैं, लेकिन हम लोग इस ओर ध्यान नहीं देते हैं। ये ध्यान तब देते हैं जब डॉक्टर्स के सेमिनार में, रिसर्च में ये बातें सामने आती हैं। और हमारे देश में सबसे बड़ी कमी ये है कि जो रिसर्च करने वाले हैं वो तो रिसर्च करते हैं और अपनी रिसर्च को बताते भी हैं, लेकिन हम उस पर ध्यान नहीं देते क्योंकि उसमें कोई सेंसेशन नहीं होता। होता तो है एक संदेश छुपा हुआ, और वो संदेश ये है कि आप अपने आप को बचाएँ, अपने आप को सुरक्षित रखें। जैसे हम सॉस का जिक्र करें तो सॉस में कितनी जो सड़क पे सॉस बिकते हैं या जो इस्तेमाल होते हैं वो तमाम बीमारियों को कैंसर तक हो जाता है। और इसी तरह से आज जैसे मैंने आपको बताया कि टेडी बियर, टेडी बियर अगर आ, अगर आप घर पे रखते हैं तो उसको आप ध्यान से रखिए, उसको पाँच छः दिन में उसको धोते रहिए, उसको साफ़ सफाई करिए और कोशिश करिए कि टेडी बियर कम से कम बच्चों के पास रहे और ख़ासतौर पर जो बिल्कुल छोटे बच्चे हैं उनके पास नहीं होना चाहिए ताकि उनको किसी तरह की बीमारी और दिक्कत ना हो सके। बढ़ते हैं हम अगली खबर की तरफ। कानपुर ज़िले के एक मुफ्ती ने मुस्लिम समाज में अंगदान के खिलाफ फतवा जारी किया है। फतवे में कहा गया है कि मरने के बाद शरीर दान करना इस्लाम में नाजायज़ है और अल्लाह की मर्ज़ी के खिलाफ है। कानपुर के मदरसे के इस फतवे का देवबंदी उलमा ने समर्थन किया है और ये फतवा कानपुर में रामा मेडिकल कॉलेज के महाप्रबंधक डॉक्टर अरशद मंसूरी का अपने शरीर को दान करने की घोषणा के बाद हुआ। इस शख्स ने घोषणा की कि मदरसे एहसानुल मदारिस के इफ्ता विभाग से पूछा और कहा कि क्या मरने के बाद किसी डॉक्टर या तंजीम को जिस्म दान किया जा सकता है। इस पर मदरसे के मुफ्ती हनीफ बरकाती ने फतवा जारी किया और इंसानी जिस्म खुदा की अमानत है और मरने के बाद ये खुदा का रहता है। अब सवाल ये उठता है कि अंगदान से किसी की जान बचाई जा सकती है तो यह नाजायज़ कैसे हो सकता है, जबकि नमाज़ पढ़ने के दौरान कोई शख्स तभी बीच से उठ सकता है जब वो किसी की जान बचाना चाहता हो। अगर कुरान में इतनी इजाज़त दे रखी है तो अंगदान करना भी किसी की जान बचाने के बराबर ही है। ये सबसे पहले तो मैं जो मौलाना है मैं उसकी आपको बात सुनाना चाहूँगा कि उसने क्या बोला है।
एक आदमी जिनका नाम असरार अहमद है, आवास विकास कल्याणपुर के रहने वाले हैं, उन्होंने मुझसे देहदान के ताल्लुक से इस्लामी नज़रिए और कानून के बारे में पूछा। तो मैंने इस्लाम का जो नज़रिया देहदान के ताल्लुक से है वो मैंने उसमें लिख दिया और ये बता दिया कि इस्लाम के नुक्ता नज़र से देहदान करना दुरुस्त नहीं है।
एक आदमी जिनका नाम असरार अहमद है, आवास विकास कल्याणपुर के रहने वाले हैं, उन्होंने मुझसे देहदान के ताल्लुक से इस्लामी नज़रिए और कानून के बारे में पूछा। तो मैंने इस्लाम का जो नज़रिया देहदान के ताल्लुक से है वो मैंने उसमें लिख दिया और ये बता दिया कि इस्लाम के नुक्ता नज़र से देहदान करना दुरुस्त नहीं है।
तो आपने सुना कि इन मौलवी साहब ने क्या कहा। इन मौलवी साहब ने कहा कि इस्लाम के नज़र में देहदान करना, अंगदान करना ठीक नहीं है। आप सोचिए, अगर किसी की ज़िंदगी बचाना हो, जबकि कुरान में लिखा है कि अगर किसी की ज़िंदगी बचाते हुए आपको लगता है कि आप नमाज़ पढ़ रहे हैं और आप उसको बीच में छोड़ सकते हैं, अगर किसी की ज़िंदगी बचा रहे हैं आप, तो आप एक ज़िंदगी बचाने का काम कर रहे हैं। लेकिन क्या किया जाए कि यहाँ पे हर बात पे फतवा जारी होता है। सबको रुसवा बारी बारी किया करो, हर मौसम में फतवे जारी किया करो। तो यहाँ तो हर मौसम में फतवे जारी होते हैं, कोई कुछ भी सवाल पूछे बस एक फतवा जारी हो जाता है, कोई किसी भी विषय में बोले बस फतवा जारी हो जाता है। अब यहाँ पर बात अंगदान की हो रही थी। अभी हम लोगों ने कुछ दिनों पहले एक पूरा कार्यक्रम किया था जिसमें ये कहा था कि हम सबको देहदान या अंगदान करना चाहिए, ताकि हम लोग, अगर एक व्यक्ति ये काम करता है तो सात लोगों की जान बचा सकता है। तो ये कितनी बड़ी नेमत अल्लाह ने दी है, गॉड ने दी है, ईश्वर ने दी है, और आप उसको नकार रहे हैं। उसको आज के रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट में भी आपको देखना चाहिए, क्योंकि अगर आप इस तरह की बयानबाजी करेंगे तो फिर बहुत दिक्कत होगी। दिक्कत होगी उन लोगों को जिनको ज़रूरत है, और ज़रूरत हिंदू मुसलमान नहीं देखती है, ज़रूरत इंसान देखती है। हमने कई बार देखा कि किसी को ज़रूरत है ब्लड की तो वहाँ पर हिंदू मुसलमान का ब्लड तो नहीं होता ना कहीं कि ये हिंदू का ब्लड है, ये पॉजिटिव, और ये मुसलमान का ब्लड है। ऊपर वाले ने तो ये भी बनाया है, एक जैसा ही बनाया है, खून एक जैसा है, रंग एक जैसा है, दिल एक जैसे धड़कता है। तो फिर अगर किसी की जान बचाने की बात आए तो फिर आप इसे इस तरह के फतवे क्यों जारी करते हैं? तमाम हज़ारों लाखों की संख्या में इस देश में मुसलमान होंगे जिन्होंने अपना कॉर्निया बदलवाया होगा या दान दिया होगा, तो क्या उन्होंने अल्लाह की नज़र में गुनाह किया है, गलत किया है? मुझे तो नहीं लगता कि ये कोई गलत काम है। अगर आप किसी की ज़िंदगी देते हैं, किसी की आंखों की रोशनी देते हैं, तो सबसे अहम और बड़ा फ़र्ज़ निभा रहे हैं आप, और अल्लाह ज़रूर खुश होता होगा।
निदा फाजली का एक शेर है कि घर से बहुत दूर है मस्जिद, चलो यूँ कर लें, किसी रोते हुए बच्चे को हंसाया जाए। तो आप सोचिए कि जब आप रोते हुए बच्चे को हंसाते हैं तो ऊपर वाला भी खुश होता है। और अगर आप किसी को ज़िंदगी दे रहे हैं, किसी को बच्चे को ज़िंदगी दे रहे हैं, तो फिर आप इस तरह के फतवे कैसे जारी कर सकते हैं? मैं आपको बताता हूं कि अंगदान क्या है। इस पर हम लोग पहले भी चर्चा कर चुके हैं, लेकिन इन मौलवी साहब ने हमें एक बार फिर से बताने को मजबूर किया है कि हम ये बताएं कि इसकी कितनी ज़रूरत है और जिसको इसकी ज़रूरत होती है वो कितनी दुआएं देता है। क्या है अंगदान? अंगदान में मृत शरीर से स्वस्थ अंगों और टिश्यूज़ को ले लिया जाता है। अंगों को किसी ज़रूरतमंद शख्स को ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है। इस तरह से दूसरों की ज़िंदगी बचाई जाती है। एक शख्स के अंगदान से 50 से, से ज़्यादा लोगों की मदद हो सकती है और ये फिगर करीब 7 लोगों का आता है। अगर और इसके डीप में जाएं तो ज़्यादा लोगों की मदद हो सकती है, क्योंकि बोन मैरो वगैरह की भी ज़रूरत होती है अलग-अलग, लेकिन एक रेशियो में कहा गया है कि एक व्यक्ति 7 लोगों को ज़िंदगी दे सकता है। मुस्लिम जो अंगदान की बात को नकार रहे हैं, अगर मुस्लिमों के लिए अंगदान, अंगदान के बदले कोई कीमत लेगा तो वो भी गुनाह है। किसी की जान बचाने के लिए नमाज छोड़ सकते हैं। कुरान में ज़िंदगी बचाना सबसे बड़ा सवाब है। किसी की जान बचे सके तो आप रोज़ा भी तोड़ सकते हैं। अंगदान ज़रूरी क्यों है? ये आपका फैसला किसी को ज़िंदगी दे सकता है। आपके अंग किसी की ज़िंदगी बचाने के काम आ सकते हैं। आपके फैसले से किसी की ज़िंदगी में खुशी आ सकती है। आपकी मौत के बाद भी आप ज़िंदा रहेंगे। कौन करता है अंगदान, यानी कौन इस पुनीत कार्य को, बड़े कार्य को कौन कर सकता है? कोई भी शख्स अंगदान कर सकता है, उसका उम्र से लेना देना नहीं है। हालांकि जो एडल्ट होते हैं उनकी बॉडी के जो पार्ट्स होते हैं वो ही ट्रांसप्लांट किए जाते हैं। नवजात बच्चों से लेकर 90 साल के बुजुर्गों तक के अंगदान कामयाब हुए हैं। 18 साल से कम उम्र वाले को अंगदान के लिए माँ बाप की इजाज़त होती है। तो ये वो जानकारी थी जो हमने आपको बताने की कोशिश की कि अंगदान कितना ज़रूरी है। लेकिन अंगदान, देहदान की जहाँ पर हम बात कर रहे हों, जहाँ पर हम बात कर रहे हों कि लोगों को किस तरह से बचाया जाए, वहीं पे आप ऐसे फतवे जारी किया कर देते हैं जिसके बाद फिर एक तरह की लोगों के भीतर और ख़ास तौर पर अगर आप मुसलमानों के भीतर एक दो राहे पे क्यों खड़ा कर देते हैं, क्योंकि किसी भी धर्म में इंसानियत सबसे बड़ा धर्म कहा गया है। कुरान में यह भी कहा गया है कि अगर आपने एक बेगुनाह को मारा तो आपने पूरी इंसानियत का कत्ल कर दिया। और मौलवी साहब को अगर फतवे देने का इतना ही बड़ा शौक है तो क्या उन्होंने कभी I S I S के लोगों को देखा है कि वो किस बेदर्दी से लोगों को मारते हैं और उनके सरों से फुटबॉल खेलते हैं? तो उनके खिलाफ भी आप फतवा दे दीजिए।
उनके खिलाफ भी आप मुहिम छेड़िए, दहशतगर्दों के खिलाफ भी आप मुहिम छेड़िए कि बच्चों को मारना भी गुनाह है, बच्चों को मारना भी गलत है, बच्चों को मारने से अल्लाह नाराज़ होता है। ये भी आप कृपया करके फतवा दीजिए। आप ये भी बताइए कि रिश्वत लेना गुनाह है, ताकि पूरे समाज में अवेयरनेस फैल सके। ये बताइए कि तीन तलाक, तलाक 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 कह देना भी गुनाह है, ये भी आप बताइए। आप ये भी बताइए कि अगर हलाला जैसी प्रथाएं चल रही हैं वो भी गुनाह है। तो आपके पास बताने के बहुत सारे मुद्दे हैं, बस ज़रूरत है आपको संजीदा होने की। तो मौलवी साहब को मेरी ये सलाह है कि इस तरह के फतवे देने से पहले वो सोचे कि वो कितने लोगों का नुकसान हो सकता है अगर उनको जानकारी नहीं है। लेकिन अब जो आ, मुस्लिम कौम है वो बहुत आगे बढ़ चुकी है और ख़ास तौर पे यूथ पढ़ा लिखा है, वो उसको बस ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि आप ऐसा कीजिए वैसा कीजिए। जो इंसानियत के लिए होगा, इंसानियत के साथ होगा, यूथ वैसा ही करता है। और एक बात और बताने की कोशिश करता हूं मैं आपको कि यूथ का कोई धर्म नहीं होता और कोई मज़हब नहीं होता, क्योंकि उनको पता है कि हम सबके खून का रंग एक है। अब बात करते हैं रियल हीरो की। बात रियल हीरो की, मथुरा के एक गरीब छात्र का आविष्कार राष्ट्रपति भवन तक पहुंच गया है। उसके इनोवेशन को राष्ट्रपति भवन में लगने वाले फेस्टिवल ऑफ इनोवेशन में आमंत्रित किया गया है।
ये ग्यारहवीं का छात्र श्रीकांतो मंडल है। उम्र महज पंद्रह साल। गरीब परिवार से आने वाले श्रीकांतो ने एक ऐसा प्रोजेक्ट तैयार किया है जिससे जमीन पर पड़े कचरे को कम समय में मैनुअली तरीके पर एक व्यक्ति आसानी से उठाकर दूसरे स्थान पर ले जाकर फेंक सकता है। श्रीकांतो ने पहले स्वच्छ भारत अभियान के लिए अपने इस आइडिया को भेजा। इस आइडिया से प्रभावित होकर नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन ने श्रीकांतो की पांच हजार रुपए से आर्थिक मदद की, जिसके बाद श्रीकांतो ने वो कर दिखाया जिस पर सब गर्व कर रहे हैं।
पे सर फेस्टिवल ऑफ इनोवेशन हो रहा है। यहाँ पे जो भारत के बहुत सारे इनोवेशन आएंगे वहाँ पे, और हमारे जो प्रेसिडेंट हैं ये भी आएंगे और पूरा देखेंगे कि किसका इनोवेशन कैसा है। उनको भी मौका मिलेगा कि वो आएंगे स्टॉल पे तो उनको भी प्रेजेंटेशन देना होगा और उनके साथ डिनर भी होगा।
इस सफलता पर श्रीकांतो को राष्ट्रपति भवन में लगने वाले फेस्टिवल के लिए बुलाया गया है। इस दौरान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के साथ श्रीकांतो सहभोज भी करेगा।
हमने बड़ी मुश्किल से पढ़ाया हमारे गाँव में बहुत मेहनत करना पड़ता है कुछ भी नहीं है घर द्वार भी नहीं है हमारे घर में तो इसलिए हम मथुरा आ गए। मथुरा आने के बाद हमने बहुत काम धंधा किया। हम फिर इनको बाद जय गुरुदेव की स्कूल में पढ़ाया हमने। तो अभी भी कष्ट हो, पहले भी कष्ट हुआ तो हम सोचते हमारे बच्चा इंजीनियर बनना चाहते हैं तो सरकार कुछ मदद करे हमारे।
श्रीकांतो की सोच ने उसे इस मुकाम पर पहुँचाया है। श्रीकांतो को Satyamev Jayate भी सलाम करता है। Satyamev Jayate के लिए मथुरा से मोहन श्याम शर्मा की रिपोर्ट।
तो आपने देखा इस नौनिहाल को जिसने एक ऐसा आविष्कार किया है जिस आविष्कार को अब जगह मिल रही है राष्ट्रीय प्लेटफॉर्म पर, और ये एक नव नन्हा आविष्कार करने वाला अब बढ़ रहा है बड़े वैज्ञानिक बनने की तरफ। इसको ज़रूरत होगी समाज के सहयोग की, आपके सहयोग की, आपकी हौसला देने वाली बातों की, आपकी बधाई देने वाली मंशाओं की और सरकार की मदद की भी। तो इस तरह के जो बॉर्न टैलेंटेड बच्चे होते हैं, यानी कि उनको उतनी पढ़ाई नहीं पढ़ाई गई होती है जितनी, जितना बड़ा वो काम कर देते हैं, तो ऐसे में उनको दिशा दिखाने की ज़रूरत होती है और दिशा दिखाने के साथ-साथ हमें ज़रूरत होती है उनको पहचानने की। और अगर हम इस तरह के नौनिहालों को पहचान जाएं तो देश की सूरत बदल सकती है। लेकिन यहाँ पर अभी मुद्दे दूसरे हैं। इस देश में मंदिर मस्जिद के मुद्दे हैं, इस देश में फतवे दिए जाते हैं, इस देश में अभी बहस होती है कि कौन किस जात का है और किस जात का कितना वोट बैंक है। तो इन सब से हमें ऊपर उठना पड़ेगा और सबसे बड़ा जहर जो है वो फिरका परस्ती का जहर है, उसको छोड़ना पड़ेगा। किसी शायर ने कहा है कि परिंदों में क्यों कर फिरका परस्ती नहीं होती, कभी मंदिर पे जा बैठे कभी मस्जिद पे जा बैठे। तो अगर कुछ भी समझ में ना आए तो नेताओं की भाषा से अच्छा आप परिंदों की भाषा पढ़िए, सब कुछ साफ-साफ दिखने लगेगा और आप सिर्फ मदद करेंगे दूसरों की, बाकी आपके जहन में कोई और सवाल नहीं आएगा। आज के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। बने रहिए आप Bharat Samachar के साथ। और अगर आप मुझको अपना फीडबैक भेजना चाहते हैं तो नीचे जो एड्रेसेस लिखे हैं फेसबुक, ट्विटर और जीमेल, उन पर आप अपना फीडबैक भेज सकते हैं। नमस्कार।
Satyamev Jayate. Satyamev Jayate. Satyamev Jayate. Satyamev Jayate.